हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका इस न्यू पाम रीडिंग सेशन में। सो, इस वीडियो में हम इस पाम को रीड करने वाले हैं। बेसिकली इस पाम रीडिंग के थ्रू हम लोग जानेंगे कि इस पर्सन का कैरेक्टरिस्टिक्स कैसा होगा, फ्यूचर प्रेडिक्शन कैसे होंगे एंड किस चीज किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। तो ये सब चीज़ें हम कवर करेंगे। सो, हम लोग इस पाम का एनालिसिस शुरू करते हैं। सो पाम रीडिंग शुरू करने से पहले थोड़ी सी चीज़ें जो मैं ऐड कर रहा हूँ आजकल, जो है न्यूमरोलॉजी के कुछ चीज़ें, जैसे कि इसमें न्यूमरोलॉजी का मैं मूलांक वाला चीज़ ऐड करूँगा। सो इनका डेट ऑफ बर्थ सेवनटीन है, तो सेवनटीन न्यूमरोलॉजी के हिसाब से हमको दो डिजिट को सिंगल डिजिट में करना पड़ता है। So one plus seven is eight. So अगर एट नंबर आपका मूलांक आता है तो आपका जो न्यूमरोलॉजी के अकॉर्डिंग जो लॉर्ड है वो शनि है। सो, अगर शनि आपके न्यूमरोलॉजी के लॉर्ड है ना, तो आपको हार्डवर्क ज़्यादा करना पड़ेगा और आपको चीज़ें थोड़ी स्लोली स्लोली मिलेंगी और सक्सेस भी आपको थर्टी टू के बाद मिल सकता है। बट ऐसा है कि आ, ऐसे पर्सन को बहुत ज़्यादा मतलब हाई पोस्ट मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं और ये ज़िंदगी में कुछ बड़ा ही करते हैं। ठीक है, तो अभी पाम रीडिंग जब हम लोग शुरू करते हैं तो हम लोग को ना इसमें एनालिसिस करने के लिए ना फिंगर्स एनालिसिस करते हैं, देन माउंट एनालिसिस करते हैं, देन हम लोग जाते हैं लाइंस की ओर। ठीक है, तो जैसे कि इन्होंने पिक्चर्स भेजे हैं ऐसे, तो मैं रीड करना शुरू करता हूँ। अगर हम लोग थंब को देखेंगे ध्यान से, इनके थंब के एरिया ना मुझे कॉन्फिडेंस ज़्यादा अच्छा लग रहा है इसमें, तो मैं शुरू करता हूँ इस बारे में बताना। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इनका जो थंब है वो मोस्टली 90 डिग्रीज के आसपास का ही है। तो ये ऐसे होंगे कि लोगों का ज़्यादा सुनते होंगे बट खुद से ज़्यादा खुद का इनपुट ज़्यादा देते होंगे उसमें। मतलब ऐसा है कि लोगों ने बोला चलो ठीक है, बट खुद के थॉट से उसमें पॉइंट ऐड करना है। मतलब हंड्रेड परसेंट सबका नहीं सुनते होंगे, बट हाँ ये थोड़े से रिलीजियस हो सकते हैं। अंधे अंधविश्वास नहीं होगा रिलीजियस में लेके, थोड़े से अपने थॉट्स भी होंगे। तो ये डायरेक्टली किसी चीज़ को बिलीव नहीं करेंगे, ऐसा हो जाएगा। कॉन्फिडेंस लेवल भी इनका अच्छा रहेगा और मॉरल वैल्यूज़ भी रहेंगे, कल्चरल को एक्सेप्ट भी करेंगे और ख़ुद से भी कुछ चीज़ें ऐड करेंगे, ऐसा इनकी लाइफ में दिखेगा। और इनको फाइनेंशियली इश्यूज़ मुझे नहीं दिख रहे हैं बिकॉज़ इनमें मेरे को कुछ स्टेबिलिटी भी दिख रही है। जैसे कि यहाँ पे एक लाइन है वो यहाँ पे आके मिल रहा है, यहाँ पे मुझे फ़ोटोज़ में पूरा नहीं दिख रहा, बट यहाँ पे फाइनेंशियल इश्यूज़ ज़्यादा नहीं होंगे इस पर्सन को बिकॉज़ ये एंड में जाके मिल जा रहा है। तो ये एक अच्छा साइन है इनको। तो मतलब ऐसा है कि जब इनको इश्यूज़ होंगे या फिर कुछ ज़रूरत होगा पैसे का तो वो इनको मिल जाएगा टाइमली। तो ये चीज़ें अच्छी हैं। दूसरा ये है कि जो आपके सर्कल दिख रहा है, तो ये एन सर्कल जो है ये चेन स्ट्रक्चर फॉर्म्ड है। तो ऐसा पर्सन का विल पावर में ना स्ट्रगल आता है, जैसे कि बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं, पर ये ओवरकम कर लेंगे उस चैलेंजेस को, बट इनको लाइफ में चैलेंजेस रहे बने रहेंगे। तो इसलिए चेन स्ट्रक्चर है। अगर ये स्मूथ होता मतलब इनको विल पावर भी अच्छा होता, इनके लाइफ में चैलेंजेस कम होते। अभी इनके चैलेंजेस है और इनको एंड तक जाने के लिए उस स्ट्रगल को फेस करना होगा। पर इनका ये है कि एंड तक जा रहा है मतलब जो सोचते हैं वो एंड तक कर कर पाएंगे, तो ये एक अच्छी बात है। Then अभी हम लोग जाते हैं फर्स्ट फिंगर की ओर। तो फर्स्ट फिंगर अगर हम ध्यान से देखेंगे तो ये स्ट्रेट है। स्ट्रेट फर्स्ट फिंगर ऐसा इंडिकेट करता है कि आपका एनर्जी पॉजिटिव होगा, आप जो आपकी आपकी क्वालिटी को पॉजिटिव डायरेक्शन में यूज़ करेंगे, ठीक है। तो अभी इसके बाद अगर मैं इनका पाम अगर देखूँ प्रॉपर, अब देखेंगे कि ये थोड़ा सा ना लॉन्गर है कंपेयर टू ये वाले एरिया से। तो इसमें रेशो वाइज ऐसा कहते हैं कि ऐसे पर्सन ना मल्टीटास्कर हो सकते हैं, ऐसे लोग मल्टीपल चीज़ें एक साथ कर सकते हैं, इनको ना बैलेंस करने आता है चीज़ों को। तो आप बोल सकते हैं कि ज़्यादा काम एक साथ कर पाएंगे, बट हाँ क्वालिटी में फ़र्क पड़ सकता है, because जब कोई ज़्यादा चीज़ें काम कर ज़्यादा ज़्यादा चीज़ें एक साथ करता है वो उसको ख़त ख़त्म करने का ट्राई करता है, शायद उसमें क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज़ हो सकती है, ठीक है। तो ये हो गया इसके बारे में। Then अभी अभी हम लोग फर्स्ट फिंगर के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट फिंगर इंडिकेट करता है कि आपकी एनर्जी लीडरशिप में, मैनेजमेंट में कैसी होगी। तो इसमें पॉजिटिव दिख रहा है, मतलब अपनी लीडरशिप को, मैनेजमेंट को, गाइडेंस को ऐसे पॉजिटिव डायरेक्शन में यूज़ करेंगे। सेल्फिशनेस थोड़ा नहीं दिखेगा इनके हाथ में, तो ये पॉजिटिव है, तो ये अच्छी साइन है। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे भी एक स्ट्रक्चर फॉर्म हो रहा है, तो ये इंडिकेट करता है कि पार्टनर से सपोर्ट मिलेगा। तो ये हो गया हमारे फर्स्ट फिंगर के बारे में। फर्स्ट फिंगर जो जो इंडिकेट करता है डायरेक्शन जुपिटर फिंगर के बारे में, ठीक है। अभी होता है सेकंड फिंगर जो इंडिकेट करता है सैटर्न के बारे में, सैटर्न फिंगर। तो ये क्या होगा, अगर ये स्ट्रेट है ना तो ये इंडिकेट करता है आपका प्लानिंग अच्छा है, प्लानिंग के साथ साथ आप स्ट्रैटेजी अच्छा बनाते हैं और आपको ना मनी रिलेटेड चीज़ों में काफ़ी अच्छा आप सोच सकते हैं, तो मनी माइंडेड भी हो सकते हैं। और ये स्ट्रेट है तो आपको डिप्रेशन में आने के चांसेस कम है। ओके, then अभी आता है हमारा रिंग फिंगर। अगर आप कंपेयर करेंगे रिंग फिंगर को फर्स्ट फिंगर से, अगर मैं स्ट्रेट लाइन खींचूँ, अगर कर्व भी नहीं होगा ना, तो ये आपको इंडिकेट हुआ कि ये फर्स्ट ये लिटिल रिंग फिंगर थोड़ा बड़ा है। तो ऐसे ये इंडिकेट करता है ऐसे लोगों को खुद से खुद को जानने से अच्छा नेचर को जानना ज़्यादा पसंद आता है। ऐसे लोग थोड़े से ना कॉन्फिडेंस लेवल इनका अच्छा हो सकता है। ऐसे लोगों में एक और चीज़ होती है कि नेचर से कनेक्ट होना ज़्यादा पसंद होता है। ऐसे लोग ज़्यादा घूमने पसंद करते हैं। आप ये भी देख सकते हैं कि ऐसे लोगों को सुख सुविधाएं मिलने का शौक़ बहुत होता है, जैसे कि इनको गाड़ी चाहिए, घर चाहिए, सब कुछ चाहिए। इनको ऐसा मन की शांति से फ़र्क नहीं पड़ता, इनको ये सब चीज़ें ज़्यादा चाहिए। तो ये दिखता है इनमें, और ये नेचर वाइज दिखेगा कि ये थोड़े एक्सट्रोवर्ट दिखेंगे आपको, ठीक है। Then अभी हो जाएगा ये रिंग फिंगर कवर हो गया, अभी है little finger. So little finger ना एक्चुअली में इनका देखा जाए तो कंपेरेटिवली मॉडरेट से भी थोड़ा कम है, तो इनका जो communication, political skills, technical skill जो होगा ना वो थोड़ा सा कम ही होगा। हो सकता है जो क्वालिटी है वो पॉजिटिव है, बट इतना ज़्यादा नॉलेज या फिर उतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं होगा इन सब चीज़ों में। तो ये आप बोल सकते हैं कि पॉजिटिव तो है बट बहुत ज़्यादा क्वालिटी स्ट्रॉन्ग नहीं है, ऐसा बोल सकते हैं आप।
क्योंकि अगर ये और बड़ा होता ना तो इनका टेक्निकलिटीज़ बहुत अच्छा होता, ये पॉलिटिकल चीज़ों के बारे में बहुत अच्छे से समझ रख पाते। अभी जो भी है जितना लेवल पे है उनका पॉजिटिव है, बट बहुत वास्ट नॉलेज नहीं होगा उस उस फील्ड को लेके, ठीक है। तो ये हो गया, हमने फिंगर्स कवर की। अभी आता है फर्स्ट जो माउंट। तो माउंट में ना फर्स्ट आएगा जो हमारा वीनस माउंट। तो ये है वीनस माउंट। तो वीनस माउंट क्या इंडिकेट करता है? वीनस माउंट इंडिकेट करता है आप फिजिकली कितने स्ट्रांग हो, आप कितने अट्रैक्टिव हो, और इसमें बोलते हैं कि आप कितने केयरिंग हो, और आप में आपका खुद का कितना सेल्फ रिस्पेक्ट है। तो ये जो पर्सन है ना, ये थोड़ा सा सॉफ्ट स्पोकन दिखेगा आपको, और ये भी है कि इनमें थोड़ा सा ईगो भी है, तो एक सेल्फ रिस्पेक्ट इनमें रहेगा जो कि एक अच्छा साइन है। ये फिजिकली स्ट्रांग भी लग रहे हैं, पर यही है कि लोगों से थोड़ा कम सपोर्ट मिल रहा है। एक सपोर्ट है जो इनको इनके पेरेंट्स के थ्रू मिल सकता है, पर थोड़ा केयरिंग, थोड़ा सा आप बोल सकते हैं थोड़ा केयरिंग नेचर कम दिख सकता है इनके केस में, ठीक है। इसके अलावा चीज़ें उनमें है, ये अपने आप को मेंटेन भी रखते हैं, पर ये चीज़ है कि इनको थोड़ा सा ना हाइजीन रखना चाहिए, because बहुत ज़्यादा जब लाइंस आती है ना पर्सन को स्ट्रेस होता है, तो ना उसके जो बॉडी ऑर्डर में भी फ़र्क पड़ता है, और ये पर्सन थोड़ा सा ना अपने आप को स्ट्रेस फील करता है, because यहाँ पे काफ़ी वर्टिकल लाइंस दिख रहे हैं, तो लाइफ में थोड़े प्रॉब्लम्स इनको फेस होते होंगे। तो इनको मोस्टली ना वीनस के उपाय करने चाहिए, जो आप बोल सकते हैं कि वाइट कपड़े पहने, गुलकंद खाएँ और फीमेल से अच्छा कनेक्शन बना के रखें, ताकि आपको बिकॉज़ शुक्र ज़्यादा करके फीमेल्स में ज़्यादा इंडिकेट होता है, तो आप उनसे भी अच्छा रिलेशनशिप रखेंगे तो वो भी बन सकता है आपका, ठीक रहे, ठीक हो सकता है, बट अभी भी इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, ठीक है। इसके अलावा अभी जाएंगे हम लोग जुपिटर माउंट की ओर। जुपिटर माउंट ये वाला होता है, तो अगर इसमें देखेंगे ना, इसमें थोड़े स्क्वायर साइंस है, थोड़े से ना और वर्टिकल लाइंस है, तो ये क्या इंडिकेट कर रहा है, मतलब इनमें लीडरशिप क्वालिटी अच्छी तो है, बट थोड़ा कन्फ्यूजन स्टेट है, मतलब ये टीचिंग अच्छा कर सकते हैं, इनके लाइफ में बहुत ज़्यादा एम्बिशन आ जाएगा कि इनको ये अचीव करना है, ये अचीव करना है, इसकी वजह से ना इनमें थोड़ा सेटिस्फेक्शन कम दिख के आएगा। तो ये इस बारे में इनको सोचना चाहिए कि जो भी इनका एम हो वो उसको कंप्लीट करे, ताकि लाइफ में एक सेटिस्फेक्शन आए, और कुछ एम्बिशंस हो तो अगर ना हो तो भी बना के रखे कि ये अचीव करना है, तब जाके लाइफ में कुछ दिखेगा कि अरे कुछ करना था, और लाइफ में सेटिस्फेक्शन बढ़ने लगेगा। तो ये आपको करना चाहिए। इसके बाद आता है हमारा सैटर्न माउंट। सैटर्न माउंट अगर देखेंगे तो ये है, ये थोड़ा सा ना आप बोलेंगे लोअर है, इतना डेवलप नहीं है। तो तो अगर सैटर्न थोड़ा लो है ना तो ये इंडिकेट करता है कि क्वालिटी ना उतना स्ट्रांग नहीं है। तो अगर आप देखेंगे ना ऐसा पर्सन को ना आप बोल सकते हैं प्लानिंग तो अच्छा कर रहा है बट उतना एफर्ट नहीं दे रहा है। अगर वो इतना एफर्ट नहीं दे रहा है ना उसके जो रिजल्ट है ना थोड़े डिले होंगे। तो इनका कह सकते हैं कि शनि एक तरह से वीक है अभी भी, इनको प्लानिंग तो अच्छा है बट एग्जीक्यूशन में एफर्ट देना पड़ेगा। तो ये एक चीज़ में इनको बोल सकते हैं इम्प्रूवमेंट होगा, बिकॉज़ इनको हार्डवर्क के बिना चीज़ें नहीं मिल रही हैं और इनका हार्डवर्क में भी थोड़ा एफर्ट कम है ऐसा दिख रहा है। देन अभी आता है हमारा सन माउंट। तो सन माउंट देख सकते हैं ये है। सन माउंट भी इनका आप बोल सकते हैं कि क्वालिटी वाइज तो ठीक है बट उतना डोमिनेंट नहीं है। तो इसमें आप देखेंगे बहुत सारे लाइंस आ रहे हैं, राइट।
तो एक लाइन ऐसा है जो इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ से अगर आप देखेंगे, यहाँ पे कुछ लाइन्स है ऐसे जा रही है, ऐसा ऐसा ऐसा। तो ये इंडिकेट कर रहा है कि थर्टी फाइव के बाद इनको नेम फेम शुरू होगा। इनका मूड स्विंग्स भी है, इनको ना थोड़ा इनहेरिटेंस प्रॉपर्टी मिल सकते हैं। बट ये है कि इनके लाइफ में जब फेमस भी जब होंगे ना तो डिफेमेशन भी थोड़ा आते रहेगा बीच में, लोग ट्राई करेंगे डिफेम करने का, तो ये चीज़ें हो सकती है। बट ये अपने जब फेमस रहेंगे उस टाइम में वेल्थ काफ़ी अच्छा जनरेट कर पाएंगे, because ये यहाँ पे फॉर्म्स हो रहे हैं, कुछ आप बोल सकते हैं एक काइट शेप का फॉर्म हो रहा है या डायमंड शेप फॉर्म हो रहा है, उस टाइम ना इनको वेल्थ जनरेट होगा उस टाइम, ठीक है। इसके अलावा आता है इनका कम्युनिकेशन। ये अभी आप देखेंगे तो ये काफ़ी क्लीन है, तो इनका ना आप बोल सकते हैं कम्युनिकेशन अच्छा होगा। बट हाँ, इनका जब मैंने बोला कि लेंथ सही, लेंथ थोड़ा सा कम है, तो ये इंडिकेट करता है कि ये अपनी क्वालिटी को ज़्यादा बहुत जगह पे यूज़ नहीं कर पाएंगे, बट जो भी है पॉजिटिव है, पर क्वालिटी भी अच्छा है, तो जहाँ भी होंगे उस उत, उतना तक तो ये सही रहेगा, पर बहुत ज़्यादा इम्प्रूव नहीं कर पा रहे होंगे। तो ये आप बोल सकते हैं कि पॉजिटिव है, बट लिमिटेड जगह तक ही यूज़ कर पा रहे हैं, ठीक है। तो हमने कवर की है वो माउंट जो हम लोग को फिंगर्स के नीचे है, अभी जो फिंगर्स के नीचे नहीं है वो वाले, ये फर्स्ट माउंट जिसको अपर मार्स कहते हैं। तो ये अगर आप बोलेंगे तो ये अपर मार्स करता क्या है? अपर मार्स आप में जो अग्रेसिव नेचर जो होता है, अथॉरिटेटिव बिहेवियर जो होता है, उसको दिखाता है कि उसके थ्रू आप कितना कुछ पा सकते हैं। तो इनका अग्रेसिव नेचर भी अच्छा है। एक्चुअली इनका जो इनिशियल लाइफ था थोड़ा मिस्टीरियस था, मतलब ये थोड़ी सी चीज़ें किसी को बता नहीं रहे होंगे जो इनकी लाइफ में घटा होगा। तो ये भी है कि इनका लाइफ थोड़ा सा आप बोल सकते हैं कि माइंड से ज़्यादा अच्छा लगता है इनको, फिजिकली आप बोल सकते हैं ओके है, पर माइंड से ना बहुत प्रैक्टिकल पर्सन है। और ये उनको बोल सकते हैं देख के भी लगेगा या बातों से भी लगेगा, थोड़े से दिमाग ज़्यादा पसंद करने वाले लोग हैं, जो ऐसे लोग जो लोगों को बात करना या फिर अंडरस्टैंडिंग वाइज ज़्यादा अच्छे चाहिए, तो ऐसे लोगों को ये ऐसा दिखता है, because ये काफ़ी स्ट्रेट फिंगर्स हेडलाइन है, ठीक है। Then अभी ये अपर मार्स तो है, मुझे दिख रहा है कि इनका अग्रेसिव नेचर इनको बहुत कुछ नहीं देता होगा, इनका अथॉरिटेटिव बिहेवियर भी थोड़ा नेगेटिव रह सकता है, तो इनको ट्राई करना चाहिए हर चीज़ पेशेंस से करने को। टेम्पर, शॉर्ट टेम्पर चीज़ें इनके लिए अच्छी नहीं है। अब इसके बाद आता है हमारा centre of Mars. Centre of Mars इनका एक तरह से मॉडरेट है, जो सब चीज़ों में घबराते नहीं होंगे, कुछ चीज़ों को एज अ चैलेंज एक्सेप्ट करते होंगे, बट हर चीज़ को चैलेंज नहीं एक्सेप्ट कर पाते होंगे, कुछ चीज़ों से इनको डर लगता है या आप बोल सकते हैं कि घबराहट होती है। इसके बाद आता है लोअर मार्स। तो लोअर मार्स इंडिकेट कर रहा है कि इनका ना पेशेंस लेवल अच्छा होगा तो इनको रिजल्ट अच्छे मिलेंगे, ये कॉम्पिटिटिव चीज़ों में भी अच्छा रिजल्ट ला सकते हैं, तो ये अच्छा है इनके लिए, लोअर मार्स अच्छा है। फिर आता है हमारा माउंट ऑफ मून। इनका माउंट ऑफ मून देखेंगे ना थोड़े प्रॉब्लम्स दिख रहे हैं मुझे, लाइंस में थोड़े से इश्यूज दिख रहे हैं। तो एक तो ये है कि इनका इनके मॉम से उतना अच्छा कनेक्शन नहीं होगा या फिर उतना अच्छा बोल सकते रिलेशनशिप नहीं है, और ये है कि इनको वो इम्प्रूव करना होगा, इनको मॉम से या फिर रिलेशनशिप अच्छा रखना होगा, या डेली बेसिस पे थोड़ा बात करें, अपना बातों को शेयर करें जिससे मन अच्छा हो जाए। इनका मन थोड़ा सा ना निगेटिव हो सकता है या ओवर थिंक करते हैं, ऐसा हो सकता है, तो इस चीज़ में इनको इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, ठीक है। Then अभी आता है हमारा जो हमने अभी माउंट रीड कर लिया ना, अभी हम लोग रीड करेंगे लाइंस।
तो ये है फर्स्ट हार्ट लाइन। तो हार्ट लाइन क्या इंडिकेट करता है, ये हमारा ओवरऑल इमोशन कैसा होगा ये वो बताता है। तो अगर आप देखेंगे ना स्ट्रेट होके यहाँ तक हो रहा है ना, इसका मतलब ये है कि ये जो इमोशन लाइन लाइन है ना इनका, ये थोड़ा मॉडरेट लेवल पे होगा, पर मोस्टली इनका जो इमोशन है ना थोड़ा लीडरशिप में जाएगा। कि आप देखेंगे ऐसे लोग ना थोड़ा डायरेक्शन देने का ट्राई करते हैं, इमोशनली थोड़े से उस तरह से होते हैं कि मैं एक तरह का लीडर हूँ ऐसा। और ये ज़्यादा एक्सप्रेसिव नहीं होंगे, बट हाँ इतने भी एक्सप्रेसिव नहीं है कि कुछ बोल ना पाए, पर इतना है कि वो जब बोलना होगा, जब ज़रूरत होगा तब ये बोलेंगे, थोड़े से आउटस्पोकन हो सकते हैं, ठीक है। बट ये इमोशनली अगर देखेंगे लाइन थोड़ी कर्व है ना, तो ऐसे लोगों का ना इमोशन थोड़ा अच्छा दिखता है, मतलब आप बोल सकते हैं पॉजिटिव रहेगा। आप बोल सकते हैं कि ज़्यादा ओवर एक्सपेक्टेशन नहीं रखते हैं, नॉर्मल रखते रहते हैं, ठीक है। Then अभी आता है हमारा इसके अंदर क्या क्या चीज़ें दिख रही हैं। शुरू शुरू में तो ठीक लग रहा है, फिर थोड़े से प्रॉब्लम दिख रहे हैं यहाँ पे, फिर यहाँ पे। अगर ये इस अमाउंट के नीचे आता है ना, मतलब आपको आँखों के रिलेटेड प्रॉब्लम होगा। आप बोल सकते हैं आपको डार्क सर्कल जल्दी हो सकता है, आँखों में प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, या आपको चश्मा लग सकता है, कुछ प्रॉब्लम हो सकता है आपको आँखों के रिलेटेड, because यहाँ पे साइन दिख रहा है। तो आपको ये चीज़ों को लेकर ध्यान रखना चाहिए। और भी चीज़ें हैं जो बता सकती हैं कि दांतों को लेकर भी थोड़े प्रॉब्लम्स फेस हो सकते हैं। तो इन दोनों चीज़ों को आपको थोड़ा सा सावधानी बरतना चाहिए। आप बोल सकते हैं अगर आपको अभी भी रहा होगा तो आप मुझे कंफर्म कर सकते हैं, because मैं जस्ट आपसे पाम रीडिंग कर रहा हूँ, तो मुझे पता नहीं आपके चेहरे पे बनावट कैसा है, आपको अंदर में क्या पेन हो रहा है। तो ये ऐसा दिख रहा है कि आपको आँखों और दांतों में प्रॉब्लम्स रहेगा, ठीक है। Then अभी हम लोग कवर करते हैं हमारा हेडलाइन। तो हेडलाइन आप देखेंगे काफ़ी स्ट्रेट है, जैसा कि मैंने बोला ये स्ट्रेट तो है, थोड़ा सा टिल्ट भी दिख रहा है, तो ऐसा माइंड काफ़ी अच्छा रहेगा, थोड़ा व्यवहारिक होता है पर्सन और प्रैक्टिकल अप्रोच रखता है। ऐसे पर्सन को एनालिटिकल चीज़ें, मतलब सोचने विचार करने वाली चीज़ों में ज़्यादा अच्छा रहता है। जैसे कि किसी चीज़ के बारे में बोला जाए कि ये सिनारियो दिया हूँ और इस चीज़ों को बता मैं किसको चीज़ को कैसे करूँ, तो ऐसा प्रैक्टिकल माइंड वहाँ पे ज़्यादा अच्छे से काम आ सकता है। तो वैसा फील उनके लिए अच्छा होगा। एंड आप देखेंगे कि स्ट्रेट है और ये बहुत लंबा है ना, तो ये इंडिकेट करता है ऐसे पर्सन को नॉलेज गेन करना चाहिए। नॉलेज प्रेमी होंगे, मतलब इनको नॉलेज हर बार कोई ज्ञान दे रहा है तो इनको अच्छा लगेगा कि इनका मैं सुन लेता हूँ, और सेम चीज़ इनको ज्ञान देने में भी अच्छा लगता है। तो ये एक अच्छी बात है। और इनको एक सजेशन होगा कि इनको डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ नॉलेज गेन करना चाहिए, ट्राई करना चाहिए कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अगर नॉलेज है तो उसको एक्सेप्ट करें, because ऐसा अगर वास्ट आपको हेडलाइन है ना, तो आप ना बहुत सारी चीज़ों का नॉलेज गेन कर सकते हैं, और प्रैक्टिकल है तो प्रैक्टिकल अप्रोच से गेन करेंगे, तो ये एक अच्छा साइन है आपके लिए। Then आता है हमारा लाइफ लाइन। तो लाइफ लाइन देखेंगे ऐसा कर्व है, राइट। तो ये लाइफ लाइन अच्छा है, इसमें इंडिकेट कर रहा है कि आप अपना डेली रूटीन अच्छा रखेंगे लाइफ का, तो आपको हेल्थ इश्यूज थोड़े कम ही फेस होंगे, तो ये एक अच्छा साइन है। और आपके लाइफस्टाइल में चेंजेस थोड़े लेट आएंगे, मतलब अभी जो आपको दिख रहा है लाइफस्टाइल में थोड़े से प्रॉब्लम भी दिख रहे होंगे, फेस हो रहा है, तो स्ट्रेस इन्वायरमेंट तो है, फैमिली के थ्रू भी थोड़ा सा स्ट्रेस इन्वायरमेंट है, पर ओवरऑल लाइफ तो ओके है, ठीक है। इसके बाद आता है हमारा फेट लाइन। तो फेट लाइन क्या इंडिकेट करता है कि ओवरऑल हमारा खाने पीने का, ज़िंदगी, लाइफस्टाइल कैसा होगा। तो यहाँ पे मैं अगर देखूँ तो काफ़ी ज़्यादा लाइंस आपको शुरू शुरू में दिख रहे होंगे, यहाँ से भी एक लाइन दिख रहा है। तो शुरू शुरू में ऐसा होगा कि ना इनको मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम रहा होगा और आगे भी इनको बना रहेगा। तो मैं देख रहा हूँ यहाँ पे कि एक स्टेबल इनकम है जो आप कह सकते हैं कि तेईस चौबीस से शुरू हो रहा है और ये कुछ पैंतालीस तक जाएगा, फिर उसके बाद किसी ब्रेक के बाद फिर से शुरू होगा, पर उसमें आप multiple source of income generate करेंगे और फिर वो ओल्ड एज तक जाएगा। तो आपको है करियर अच्छा है, प्रॉब्लम नहीं है इतना, बट हाँ थोड़ा सा इमोशनली जैसे कि यहाँ पे आके कुछ प्रॉब्लम हुआ ना, मतलब आपके कुछ इमोशंस इश्यूज़ की वजह से आपका करियर रुक सकता है। फिर उसके बाद वो हॉल्ट हुआ, उसके बाद किसी साल बाद, जैसे पाँच साल बाद फिर से आपने कुछ शुरू किया, ऐसा ऐसा हो जाएगा आपके साथ, ठीक है। तो मैंने अभी लाइन्स रीड कर लिया, अभी इमोशन जाए लाइन या फिर रिलेशनशिप लाइन के बारे में पढ़ता हूँ। तो ये अगर आपको हाथ में दिख रहा है प्रॉपरली, इधर है आपके रिलेशनशिप लाइन, तो ये क्या इंडिकेट करते हैं ज़रा देखते हैं इसे। आप देखेंगे ना यहाँ पे मल्टीपल लाइन्स है, तो ऐसा पर्सन होगा ना तो ये थोड़ा आप बोल सकते हैं मल्टीपल रिलेशनशिप रखेगा ये पर्सन अपने लाइफ में, या ये इमोशनली उतना स्टेबल नहीं रहेगा। और ये सब चीज़ों से बता बता सकते हैं कि ये इमोशनली स्टेबल नहीं है, ये मल्टीपल रिलेशनशिप रखता है, थोड़े से इश्यूज ट्रस्ट को लेके भी हो सकते हैं। बट हाँ, अगर ये लाइंस लंबे हैं तो मतलब ये थोड़ा हेल्दी रिलेशनशिप रख पाता है पर्सन। तो ये पर्सन की मैरिज थोड़ी सी लेट हो सकती है, लाइक आप बोल सकते हैं कि जैसे कि 27 के पहले तक मल्टीपल रिलेशनशिप रहेंगे, 28 29 के आसपास एक स्टेबल रिलेशनशिप बन जाएगा। पर मुझे लग रहा है यहाँ पे अगर मैं जूम करूँ, वो लाइन ना थोड़ा ब्रांचेस भी ले रहा है, तो वो पार्टनर से ओपिनियन डिफरेंस भी होगा। ओपिनियन डिफरेंस मतलब वो आपसे आपके इमोशनल इमोशंस को समझ पाएंगे, इसलिए आप इमोशनली हर्ट हो रहे हैं। आपका माइंड स्ट्रांग रहेगा बट उनके मेंटल कनेक्शन आपको उतने स्टेबल नहीं लगेंगे, तो थोड़ा ओपिनियन डिफरेंस आएगा, आप कुछ बोल रहे हैं वो कुछ और समझ रहे हैं, ये हो सकता है आपके लाइफ में, ठीक है। तो उसके अलावा चीज़ें तो ठीक है, मल्टीपल रिलेशनशिप है मतलब इमोशनली उतने स्टेबल नहीं है, तो इमोशनली थोड़े से वीक दिख रहे हैं इसमें। और मल्टीपल रिलेशनशिप का मतलब ये भी है कि आप इमोशन में स्टेबल नहीं हैं, जिसकी वजह से आप मल्टीपल रिलेशनशिप ढूंढते हैं ताकि आपको किसी एक इमोशन में स्टेबिलिटी मिले, जो आपको थोड़ा लेट मिलेगा। तो मोस्टली यहाँ पे तीन से चार रिलेशनशिप दिख रहे हैं आपके हाथ में। जो ये इवेंट है ये तो अपनी लाइफ का इवेंट होगा, ठीक है। तो इनके लाइफ में हो चुका होगा because इनका एज मैंने देखा है। तो अगर आपके थ्री से तीन रिलेशनशिप अगर हो गए हैं, अगर आपका एज अराउंड थर्टी के आसपास का कोई एक रिलेशनशिप होगा, वो आपका मैरिज में कन्वर्ट हो सकता है। तो मैंने मोस्टली लाइन सारे रीड कर लिए हैं एंड रिलेशनशिप के बारे में बता दिया है। तो अगर व्यूवर्स जो आप देख रहे हैं, अगर आपको भी आपका रीड करवाना होगा तो आप मुझे जस्ट मैसेज कर सकते हैं। और वीडियो को एंड तक देखने के लिए शुक्रिया।